नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का Study Glows पर। सरकार हमेशा हमको दो बात कहती है। एक तरफ तो ये कहती है कि हम लोग जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का इंपोर्ट करते हैं गल्फ कंट्रीज से, उसको कम करना चाहते हैं, इसीलिए डीजल के अंदर एथेनॉल को मिक्स किया जाए, ब्लेंड किया जाए। दूसरी बात यह भी है कि जो एथेनॉल शुगर कैन से बनाया जा रहा है उसको शुगर कैन के जूस से या फिर सिरप से नहीं बनाया जाए, मतलब एथेनॉल को बनाने पर फिर रोक लगाई जा रही है। मतलब ये दोनों बातें आपस में कॉन्ट्राडिक्ट कर रही हैं। आखिरकार ये कॉन्ट्रडिक्शन क्यों उत्पन्न हो रहा है और कैसे हम लोग इसको दूर कर सकते हैं? सबसे पहले एक न्यूज आर्टिकल को हम लोग समझते हैं। मिंट का ये न्यूज आर्टिकल है, don't use sugar cane juice and sugar cane जो सिरप होती है इसको एथेनॉल प्रोडक्शन के अंदर यूज नहीं लेना है। तो फिर एथेनॉल बनेगा कैसे? चलिए समझते हैं इस चीज को कि आखिरकार एथेनॉल जो है उसके बनने का प्रोसेस क्या होता है। सबसे पहले आप लोग ये देखिए कि हुआ क्या है। रिसेंटली सरकार की कंज्यूमर एंड अफेयर्स मिनिस्ट्री है, उसके द्वारा ये डिसाइड किया गया है कि अब शुगर कैन या फिर यानी कि शुगर कैन का जूस जो होता है या फिर सिरप जो होती है इसको यूज नहीं किया जाएगा एथेनॉल को बनाने के अंदर। और खास बात यह है कि the supply of ethanol from existing offer receive by OMC, मतलब ऑयल मार्केट कंपनीज फ्रॉम, यानी कि ऑयल मार्केट जो कंपनीज हैं अगर उनको एथेनॉल बनाना है तो वो बी हैवी मोलासेस का यूज कर सकते हैं। ये बी हैवी मोलासेस क्या चीज है? जैसे आप लोगों ने देखा होगा जैगरी, गुड़ जो बनता है, गुड़ को बनने से पहले एक छोटा सा प्रोसेस होता है। मतलब आप लोग ये मान के चलिए कि जैसे मान पानी से बर्फ बन रही है, आइस बन रही है, तो बर्फ जमने से पहले एक क्रिस्टलाइन फॉर्म होता है, ठीक है। तो वैसे ही ये जो आप लोग देख रहे हैं मोलासेस, ये गुड़ बनने से पहले की एक शॉर्ट स्टेज होती है जिसका इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं हम लोग एथेनॉल को बनाने के अंदर, या फिर दूसरे जो फ्यूल प्रोडक्ट्स होते हैं वहां पर इसका यूज कर सकते हैं। सरकार ने इसके ऊपर रोक नहीं लगाई है, शुगर कैन के जूस और शुगर सिरप के ऊपर रोक लगा दी गई है। खासतौर पर हम लोग देखें कि भारत के अंदर जो शुगर कैन का प्रोडक्शन होता है उसके अंदर यूपी पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र है, तीसरे नंबर पर कर्नाटका है, चौथे पर तमिलनाडु है और पांचवें पर बिहार है। मुझे आज भी याद है कि मैंने जब UPSC का मेंस दिया था उस समय क्वेश्चन ये पूछा गया था कि जो शुगर की इंडस्ट्रीज है वो यूपी से महाराष्ट्र क्यों शिफ्ट हो गई है इस टाइम फ्रेम के अंदर। तो आंसर बड़ा गजब का था उसका। देखिए क्या होता है कि शुगर कैन जो होता है, शुगर कैन जो होता है उसको उगाने के लिए थोड़ा सा मॉइस्चर चाहिए होता है, और जहां पर एक इजीली इंडस्ट्री का एस्टेब्लिशमेंट हो, साथ में वहां पे ट्रांसपोर्ट अच्छा हो, इसीलिए महाराष्ट्र जो है वो यूपी से ज्यादा धीरे धीरे ग्रो कर रहा है। आगे आने वाले टाइम में हो सकता है कि महाराष्ट्र यूपी को भी बीट कर दे, लेकिन अभी तक हमारे पास में ये पांच स्टेट है जहां पर शुगर कैन जो है इसका प्रोडक्शन हो रहा है।
लेकिन दूसरी बात यह है कि जो प्रोडक्शन हो रहा है उस पर एक इफेक्ट पड़ रहा है शॉर्ट रेनफॉल का। शॉर्ट रेनफॉल मतलब इनसफिशिएंट जो रेनफॉल होती है उससे जो फसल होती है वो भी कम होती है, और अगर फसल कम होगी तो हम लोग उससे चीनी भी कम बना पाएंगे, या फिर शुगर कैन का यूज कहां जहां भी होता है वो यूज कम हो पाएगा। तो ये दो फैक्टर जो है वो हमारे सामने हैं। सरकार बेसिकली ये चाहती है, अच्छा यहां पर देखिए सरकार क्या चाहती है मैं आपको बाद में बताऊंगा। यहां पर देखिए कि एथेनॉल बनता कैसे है। एथेनॉल को बनने के अंदर कई जो क्रॉप्स है उनका यूज होता है और उसके अंदर से गन्ना है, जैसे मक्के को भी हम लोग यूज करते हैं, जैसे चावल की भूसी है, मक्का है, इसको भी हम लोग यूज करते हैं। लेकिन यहां पर सरकार ने यह कहा है कि बाकी को तो आप लोग यूज कीजिए एथेनॉल को बनाने के अंदर, लेकिन शुगर कैन जो है इसका यूज मत कीजिए। तो एथेनॉल बनाने के अंदर हम लोग बायोमास का यूज करते हैं और फिर उसको डीजल के साथ में एक ब्लेंडिंग प्रोसेस के तहत 10% तक, अभी जो अलाउ है 10% तक डीजल के अंदर जो है उसको मिक्स किया जाता है। और ये जो हम लोग देखते हैं बायोफ्यूल, ये कितने प्रकार का होता है? एक तो देखिए बायोडीजल होता है, बायो एथेनॉल होता है और बायोमेथेनॉल होता है। मतलब डीजल के अंदर जब आप लोग एथेनॉल को मिक्स कर रहे हैं, ठीक है, एथेनॉल है, बायो एथेनॉल है, ठीक है, बायोमेथेनॉल है, ये बेसिकली एक कार्बन प्रोडक्ट होता है। कंपोजिशन के आधार पर हम लोग ये जो है इसको डिवाइड करते हैं, ठीक है। आप देखिए शक्कर की कीमतों को कंट्रोल करने के लिए आप ये समझिए कि हम लोग जैसे जनसंख्या हमारी धीरे धीरे वृद्धि कर रही है, उसके हिसाब से हमको डोमेस्टिक जो प्रोडक्ट्स हैं इनको भी ग्रो करना पड़ेगा। चीनी जो है इसका कंजप्शन हर घर के अंदर होता है। आप देखिए आपके घर के अंदर कोई भी प्रोडक्ट हो, उनमें से 7-8 प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जहां पर शुगर का यूज होता है। मतलब कंजप्शन जो है वो हमारा बढ़ता जाएगा, लेकिन उसके हिसाब से हमको शुगर जो है वो भी ज्यादा चाहिए होती है। लेकिन सरकार का ये कहना कि आगे आने वाले टाइम में शुगर की प्राइस ज्यादा ना बढ़े, उसको पहले से ही रेगुलेट करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए ये जो एथेनॉल है यानी कि शुगर कैन का जो जूस है इसको यूज नहीं किया जाएगा। क्योंकि अगर यूज किया जाएगा तो एक तरफ अगर शक्कर, देखिए जितने भी जितने भी फार्मर्स हैं अगर वो अपने शुगर कैन को बेच देंगे वहां पर जहां पर एथेनॉल प्रोडक्शन हो रहा है, तो फिर शक्कर कैसे बनेगी? और अगर शक्कर नहीं बनेगी तो डिमांड जो है उसकी तो प्रोड्यूस और डिमांड जो है और हाई जाएगी, और डिमांड हाई जाने से शुगर कैन की जो प्राइस है वो भी इंक्रीज हो जाएगी। तो सरकार जो है रेगुलेट करना चाहती है शुगर की ये जो प्राइजेस हैं इनको, ठीक है। मिलों में ब्लेंडिंग की जरूरतों और ऑयल मैन्युफैक्चरिंग जो कंपनीज हैं उनके मौजूदा ऑर्डर को पूरा करने के लिए बी हैवी मोलासिस, तो मोलासिस मैंने आप लोगों को बताया, मोलासिस से एथेनॉल का प्रोडक्शन जो है वो जारी रहेगा, उस पर कोई भी रोक नहीं है। ये अभी का जो है प्रोसेस मैंने आप लोगों को बताया है। सरकार ने यह भी बताया था अभी हाल ही के अंदर कि 10 रुपए प्रति क्विंटल जो है एफआरपी बढ़ाया गया है। ये जो एफआरपी है इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? एफआरपी की फुल फॉर्म है fair and remunerative price. FRP basically ये होता है कि जब भी कोई गन्ना किसान अपने गन्ने को किसी मिल के अंदर लेके जाता है तो मिल का मालिक जो है उसको एक उचित दाम देना पड़ता है। तो सरकार ने यह कहा कि जो भी मिल मालिक है वो प्रति क्विंटल उसको तीन रुपए जो है, तीन सौ पंद्रह रुपए, तीन सौ पंद्रह रुपए जो है पे करेगा। तो दस रुपए यहाँ पे बढ़ाए गए हैं। पहले 305 ही था, पहले कितना था? पहले 305 था। सरकार ने 10 रुपए और बढ़ाए कि मिल मालिक जो है वो क्या करेगा, 315 रुपए प्रति क्विंटल उसको पे करेगा किसान को। तो गन्ना उत्पादक का इसे शोषण नहीं होगा, उसको एक उचित दाम जो है वो मिल पाएगा, ताकि अगली बार के लिए वो शुगर कैन को और प्रोडक्शन जो है वो कर सके। मौजूदा 2022-23 मार्केटिंग ईयर में शुगर मिलों ने तीन हजार तीन सौ तिरपन लाख टन जो गन्ना है उन उत्पादकों से गन्ना खरीदा था, जिसकी कीमत 1.11 लाख करोड़ थी। जबकि आज से 10 साल पहले अगर हम लोग देखें तो वहां पर सत्तावन हजार एक सौ चार करोड़ का गन्ना जो है वो खरीदा गया था। मतलब पहले से हमारा कंजप्शन जो है वो बढ़ चुका है। अब शुगर कैन का जो यूज है वो बेसिकली कहां कहां पर आ रहा है, आप देखिए शुगर को बनाने के अंदर और फिर एथेनॉल को बनाने के अंदर। लेकिन अगर हम लोग इसको बैलेंस नहीं कर पाएंगे, एथेनॉल के अंदर ज्यादा गन्ने का यूज करेंगे तो शुगर जो है उसका प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा और ऑटोमेटिक डिमांड बढ़ने के कारण उसकी प्राइस जो है वो बढ़ती जाएगी। अगर हम लोग देखें कि एथेनॉल प्रोडक्शन के लिए गन्ने का कितना उपयोग होता है, तो पहले तो हम लोग काफी कम यूज करते थे क्योंकि हमारे पास में इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी। टेक्नोलॉजी बढ़ने के साथ में ही 2021-22 में 35 लाख मीट्रिक टन गन्ने का यूज हो रहा है एथेनॉल को बनाने के अंदर। अब आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर कितना गन्ना जो है वो कंज्यूम हो रहा है एथेनॉल को बनाने के अंदर। अगर हम लोग सीजन वाइज देखें तो जितने भी हमारे पास में मिलें काम करती है, 2022-23 के आंकड़ों पर नजर डालिए, टोटल जो है वो 531 शुगर मिल हैं, जिनमें से 11 जो है वो गवर्नमेंट की है, पब्लिक है, 330 प्राइवेट है और 190 जो है वो कॉर्पोरेटिव है। सबसे ज्यादा प्रॉब्लम इनके साथ में होती है क्योंकि यही सबसे बड़े प्रोड्यूसर होते हैं एथेनॉल को बनाने के अंदर या फिर शुगर को बनाने में या फिर जैगरी को, गुड़ को बनाने के अंदर ये सबसे ज्यादा इन्वॉल्वमेंट प्राइवेट सेक्टर की होती है। और इनकी कोशिश रहती है कि हम लोग ज्यादा प्रॉफिट जो है उसको बनाकर चले। और इसमें शोषण किसका होता है? फार्मर का जो है वो इसके अंदर शोषण किया जाता है, इसीलिए एफआरपी जो है वो यहां पर लगाई जाती है। पिछले 10 साल में भारत में शुगर का जो प्रोडक्शन हुआ है, यहां पर देखिए 2022-23 के आंकड़े हैं, दो सौ अट्ठासी, दो सौ अट्ठासी लाख मीट्रिक टन जो है वो यहां पर हुआ है। लेकिन इससे कोई खासा डिफरेंस नहीं है। यहां पर देखिए 2014-15 के अंदर जो प्रोडक्शन हो रहा था उसी के कंपैरिजन में कोई खासा यहां पर इंक्रीमेंट जो है वो देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि यहां पर शुगर के अंदर, शुगर प्रोडक्शन में देखने को नहीं मिल रहा है। यहां पर बेहतर प्रोडक्शन हो सकता था, लेकिन यहां से जो गन्ना है उसको भेज दिया गया है एथेनॉल के प्रोडक्शन के अंदर, इसीलिए यहां पर ये जो प्रोडक्शन है शुगर का वो इतना ज्यादा नहीं बढ़ पाया है। लेकिन पॉपुलेशन तो उस हिसाब से बढ़ी है और वो पॉपुलेशन तो डिमांड करेगी कि हमको जो है वो शुगर चाहिए। इसीलिए सरकार ने डिसाइड किया है कि वो पहले से ही इस प्राइस को रेगुलेट करना चाहती है। ऑयल मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों को एथेनॉल की सप्लाई जो है वो कितनी होती है, जैसे वो ब्लेंडिंग कर सकते हैं लगभग 10% के आसपास। 2021-22 के आंकड़े देखें तो लगभग 408 करोड़ लीटर जो है वो एथेनॉल सप्लाई किया जाता है प्राइवेट सेक्टर को, और वहां पर ब्लेंडिंग होती है वो लगभग 10% के आसपास होती है। ये जो है वो परसेंटेज के अंदर आंकड़ा है, ठीक है।
ये ये आप लोग देख सकते हैं। सीजन वाइज चीनी का प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट देखिए। अगर हम लोग सीजन वाइज देखें तो दो हज़ार बाईस तेईस के अंदर हमने टोटल जो प्रोडक्शन किया था शुगर का, वो कितना था? दो सौ अट्ठासी। अब देखिए पिछले साल के कंपैरिजन में कम है, उससे पहले वाले भी कंपैरिजन में कम है। तो प्रोडक्शन जो है शुगर के कंपैरिजन में, यानी कि शुगर के कॉन्टेक्स्ट के अंदर ये घटता जा रहा है, ठीक है, और डिमांड तो उतनी ही है। अब टोटल एक्सपोर्ट हमने कितना कर दिया है? बासठ पॉइंट सड़सठ। आप लोगों को पता होगा कि लगभग आज से डेढ़ साल पहले, एक साल पहले शुगर का जो एक्सपोर्ट बाहर होता था, इस एक्सपोर्ट को बंद कर दिया गया था, क्योंकि हमारी डोमेस्टिक जो कंजप्शन है वही ज्यादा थी, इसलिए इसके एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया गया था, कम कर दिया गया था। तो पहले के कंपैरिजन में आप लोग देख सकते हैं कि कितना ज्यादा, मतलब लगभग हाफ जो है आधा हो चुका है इसका टोटल एक्सपोर्ट। तो 8 मई 2023 तक ये जो आंकड़े हैं वो आप लोगों के सामने हैं। तो हम लोग ये चाहते हैं कि शुगर का जो एक्सपोर्ट बाहर की तरफ हो रहा है, फॉरेन कंट्रीज के अंदर हो रहा है, इसको एक बार के लिए थोड़ा सा कम किया जाए, डोमेस्टिक जितना भी कंजप्शन है इसको कंप्लीट किया जाए, डिमांड्स को फुलफिल किया जाए, और इसीलिए सरकार ये चाहती है कि इसके प्राइजेज जो है उसको रेगुलेट किया जाए। तो सरकार का ये डिसीजन जो है वो वाकई में थोड़ा सा तारीफ काबिल इसलिए लग रहा है क्योंकि देखो हम लोग पाकिस्तान तो है नहीं कि जब भी प्राइजेस बढ़े या फिर जनता हाहाकार करे उसके बाद में कोई डिसीजन ले। सरकार ने यह डिसाइड किया कि आगे आने वाले टाइम के अंदर अगर शुगर की प्राइस बढ़ती है तो सर, जनता जो है वो इससे परेशान हो सकती है, इसलिए पहले से ही हम लोग इस प्राइस को रेगुलेट करके रखेंगे, पहले से इसको कंट्रोल करके रखेंगे, ठीक है। चलिए, तो आप लोगों के लिए लिमिटलेस लीडरशिप का एक कोर्स जो है वो डिजाइन किया गया है। आप लोगों को कूपन कोड यूज करना है लीडर, जिससे आप लोगों को डिस्काउंटेड प्राइस में अवेलेबल होगा। एक दिसंबर से ऑलरेडी ये कोर्स जो है वो स्टार्ट हो चुका है, आप लोग इसके साथ में जरूर जुड़िएगा। Deepak Indora official Telegram channel है, आप लोग यहां पर इसको ज्वाइन कर लीजिए। आप लोगों के लिए एमसीक्यू, इसके साथ में ही pdf नोटिफिकेशन आप लोग को यहां पर अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।